आओ गाएं सब हिल मिल ये है नवसाचर में दिल तील गगन में वोकी जैसे तारों की जिल मिल ये है नवसाचर में दिल ये है नवसाचर में दिल मेरे प्यारे साथियों आज हम आपको भोजन और स्वास्ते इन दौनों विश्यों पर बहुत सारी महत्पूर्ण बातें बताने जा रहे हैं और हां इसके लिए हमने अपने सतश चिक्षा केंद्र में डॉक्टर पृतिवा गोयल को भी आमंत्रित किया हुआ है भाया वनीश तुमने डॉक्टर साथ को गाम में बुला के बहुत ही अच्छो काम कियो है भाया मों उन्ते बहुत बहुत जरूरी बात पूछनी है अजिए अच्छा का ओं अजिए नमस्ते हैं डॉक्टर साहिवा मैं अपने भाईयों बहनों के और से सबसे पहले एक प्रशन पूछना चाहूँगा कि हम लोग संतुलिक भोजन कहते किसे हैं देखिए सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि भोजन केवल पेट भरने के लिए नहीं होता और ना सिर्फ इसलिए होता है कि हम अपने जीब को स्वाद दें भोजन हमें शक्ति प्रदान करता है उर्जा प्रदान करता है अरे राम जी भला करे आपका यो बात तो अब ठीक हो पर खाना ना खावें तो पेट में चूहे दोने लगे है जो हमारा भोजन है वो हमारी भोजन नली से होता हुआ हमारे पेट में जाता है और वहां की मास पेशिया ही उस भोजन का मंधन करती है उसके बाद अन्य पाच्चे रस बनते हैं जिने हम बाइल या फिर गास्ट्रिट भी कहते हैं और भी तरह के एंजाइम्स होते हैं जो हमारे भोजन को सुपाच्चे बनाते हैं जब रख्ट के द्वारा ऑक्सिजन हमारे शरीर के अन्य भागों एवन मास पेशियों को पहुँच जाता है तो जो अशुद रख्ट बचता है वो हमारे रख्टे में वापस भेज दिया जाता है वो जो रख्ट की नलिकाएं और छोटी क्यापिल्रीज होती हैं उनके द् और फिर रधे से ये रख्ट हमारे फेपडों में भेज दिया जाता है वापस और फेपडों से दुबारा इस रख्ट को ऑक्सिजन प्राप्त होता है और यही प्राण वाईू पुराने जमाने में जो योगी लोग थे अपने फेपडों के अंदर भर कर अपने पूरे शर को लोहे जितना मजबूद बना लेते थे हैं एक योगी लोग इतने संदर तरीके से प्राणायाम करते हैं और देखो प्राणायाम जो है वो सांस को न्यंतृत करने की सबसे प्रभाव पूर्ण करिया है अब हम लोग आते हैं उसी कहावद पर कौंसी कहावद ड्रक्टर साब यही कि खाओ जीने के लिए ना कि जीओ खाने के लिए खाना हमारे जीवन के लिए जरूरी जरूर है पर इसका मतलब यह नहीं कि बकरी की तरह जब हुआ चबाते ही जा रहे हैं चबाते ही जा रहे हैं अब भोजन हमें जीवत रखने के लिए जरूरी जरूर है मगर सिर्फ खाना खाना ही हमारे जीवन का एक मकसद नहीं बन जाना चाहिए राम जी भला करे डॉक्टर भेन अब मूँ बांदे तो बैठाना जावे हैं अब जो यह बच्चे हैं यह तो दिन बर कुछ ना कुछ खाते ही रवे हैं बेहन जी मैं मूँ बांदने या खाना ना खाने की बात नहीं कर रहे है मेरा कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि बच्चों को अपने विकास के लिए शरीर की बढ़ोतरी के लिए कुछ न कुछ खाते जरूर रहना चाहिए ताकि सेहत बने मगर इसका मतलब यह नहीं कि कोई भी चीज उठा कर खा ली आप यह बताए डॉक्टर साहिबा कि एक सही दिन चरिया के लिए प्रतियक व्यक्ति को कितनी बार खाना चाहिए और कितनी मात्रा में खाना चाहिए यह बात तो हमारे सारे साथी जानना चाहिए देखी रादा जी एक स्वस्त व्यक्ति को कमसकम दिन में चार बार खाना चाहिए अच्छा चार बार खाना चाहिए यानि कि हर चार घंटे पर कुछ न कुछ लेते रहिए जैसे सुबह आठ से आठ साड़े आठ बजे तक नाश्टा और फिर बारा से एक बजे तक भोजन जिसे लांज कहते हैं और उसके बाद शाम के समय चार से पांच बजे फल, बिस्किट और चाय पी सकते हैं और फिर दुबारा आठ बजे यानि रात के वक्त आप अपना भोजन दुबारा लें यानि कि जिसे डिनर कहते हैं पर आप ये बताईए कि आपके हिसाब से नाश्टे में क्या-क्या होना चाहिए नाश्टा जैसा भी उचे थो अपने हनुसार बनाना चाहिए अब जैसे हमारे किसान तो साधा पानी और मसी रोटी और उस पर छाज या मठाई पे कर रह जाते हैं मगर नाश्टा चाहिए जो भी हो सेहत से संपूर्ण होना चाहिए डॉक्र साहिवा मैं एक बात पूछना चाहूँगा जैसे कुछ भाई लोग हमारे सुबा उठके नहीं खाते या उन्हें खाना खाने की सुबा आज़त नहीं है तो उसके लिए क्या किया जाए देखिए अगर उन लोगों को भूक नहीं लगती सवेरे या तो कुछ न कुछ गड़बर तो जरूर है या तो रात का घाना बहुत देर से खाया है या तो कुछ जादा ही मसालेदार चीज़ खाली है या तो तेल से भरा हुआ खाना खाली है या एक आखरी समस्या यह हो सकती है कि वो कब्स का मरीज हो सकता है यह बात तो बिल्कुल ठीक बात और आप खुदी सोचिए रात के भोजन के बाद सवेरे के भोजन यानि आट और आट बजे के बीच में बारा घंटे का फर्क होता है तो इतनी देर में आपका जो पेट है वो पूरी तरह से खाली हो जाना चाहिए और आपको भोग बिल्कुल ही लगनी चाहिए ये तो बिल्कुल बात अप्जेंटी डाक्टर साब कभी कभी तो मेरा घरवाई से जगणा हो जावे है वो तो गिनके चार रोटी और मठ्ठा देवे है और मुझे लगे है कि मैं एक दो रोटी और खालू तो क्या ये ठीक है? इसका मतलब आपका हाजमा बहुत ही अच्छा है वैसे भी जो लोग मेहनत में शक्कत करते हैं खेती बाड़ी का काम करते हैं उन्हें कब्ज की शिकायत कभी नहीं होती अरे राम जी भला करे आपका अरे यो कब्ज तो शहरी बाबों को सतावे है जो चोविस सो घंटे कुर्सी पे चिपके रहे हैं और उस पे हुकम चलावे हैं अरे सबजी लेने जावे तो स्कूटर पे जावे स्कूटर ना मिले तो सैकल पे जावे जो लोग जादा काम करते हैं दिमाग का उनके लिए बहतर यही है कि वो हलका भोजन करें पुष्ट रहने के लिए जैसे दूद, दलिया, खिचडी ये इनके लिए ठीक रहेगे और उन लोगों को खास तर पे ये ध्यान में रखना चाहिए कि वो सलात को अधिक मातरा मिखाएं हर इंसान को बच्चों की तरह भूक लग सकती है बशर्ते, उसका खाना पीना और आहार वेहार बिल्कुल ठीक धंग से हो और वो खुश रहना सीखे आप हुमारे साचीओं को दुपहर के भूजन के बारे में भी कुछ बता है कि दुपहर का भूजन किस तरह से संतुलित हो सकता है ये बात मनीजी आपने बहुत ही अच्छी पूछी देखी कई बार ऐसा होता है कि बहुत विद्वान और पड़े लिखे लोग भी संतुलित भोजन से बंचित रह जाता है ये बिल्कुल ठीप होती है देखी स्वाद एक अलग चीज है और संतुलन एक अलग चीज है बिल्कुल ठीप है भोजन के मामले में हम इतना समझ लें कि प्रकृति के जितना ही गरीब और नस्दीक रहें उतने ही अच्छा इसका तो ये मतलब उप कि हम लोगों को जंगल में जाकर नदी के किनारे पे रहें जी यह को ये मतलब बिल्कुल नहीं हुआ इसका मतलब ये हुआ कि हमें प्रकृति से जो भी चीज जिस रूप में मिले हम उसी रूप में उसका सेवन करें समझे रामका कर जैसे फल, फूल, खामका हम उसे पका कर गरिश्ट बना देते हैं यह बात हमें जरा खोल कर समझाईए हमारे साथ ही लोग इसके बारे में जानना चाहते हैं देखिए भूजन के लिए सबसे आवश्यक यह है कि उसमें सलाद जरूर होना चाहिए सलाद में आ जाता है गाजर, मूली, टमाटर, शलगम, चुकंदर, इत्यादी जो हमारे शरीर में जाकर हमारे पूरे नियम को बनाते हैं और कब्स जैसी जो शकायते हैं लोगों को होती हैं अकसर उन्हें हमेशे हमेशे के लिए दूर कर देते हैं पर इन सभी चीजों को खाने से पहले एक और चीज जो ध्यान रखने वाली है वो यह है कि साफ सफाई जरूर रहे बगएर साफ करें नियम को बिगाड़ देता है इसलिए ऐसी बिमारी से दूर रहने के लिए सलात खाना अत्यान दावशक है डॉक्टर साहिबा आप ऐसा संतुलित आहार बताएं जो खरचीला भी ना हो और पॉस्टिक भी हो देखो राधा खाने में हमारे घर में आम तोर पे रोटी, चावल, कड़ी जो भी बनता है वो बहुत ही सुपाच्च्य और स्वास्थे वर्दग होता है अगर हमें हफते में एक दो बार चटपटा खाना भी खा लें तो भी कोई बात नहीं परन्तु इस चीज का खास तोर पे ध्यान रखें कि डीप तली हुई चीजें या मसालेदार चीजें ना ही खाएं और अगर सूने से पहले आपने चाज या मठ्ठा पे लिया तो सूने पे सुहागा हो जाएगा ये भी अच्छा रहेगा अगर मीठे में चीनी की जगा गुड का प्रयोग करें डाक्टर साब और मासाहरी लोगों के लिए आपकी क्या सला है मासाहरी लोगों को अंडे, मचली और चिकन पर नरभर अधिक रहना चाहिए क्योंकि ये वो सब खा सकते हैं और उसी से सेहत अपनी बना सकते हैं पर उन्हें इस चीज का खास तोर पर ध्यान रखना चाहिए कि अधिक चिकनाई वाली चीज़ें और अधिक मसालेदार चीज़ें इन सब चीजों से दूर ही रहे तो डॉक्टर साब सारांश ये निकला कि हमें अपने खाने में सलात का प्रयोग अधिक से अधिक करना चाहिए और हाँ हरी सबजियां जैसे घीया, तोरी, टमाटर, मटर, करेला जो भी मौस में सबजियां हो इनका अधिक से अधिक प्रयोग करें और हाँ, एक बात और, कि दूद और दूद से बनीवी चीज़ें जैसे दही, पनी, रादी से हमारे शरीर में कैल्शम की पूर्ती अपने आप होती रहती है क्यों जी? और एक और बात, जब भूक लगे, तो आदी या एक रोटी कम ही खाएं तो इससे आप सभी सुखी रहेंगे और हाँ, दालें भी साबू ठीका हैं तो बहतर होता है क्योंकि वो स्वादेश्ट होती हैं और पॉष्टिक होती है अरे राम जी भला करें डॉक्टर जी आप तो हमें यो बता दो कि पानी कब और कितना पीवे तीजन भाई आपने ये बहुती अच्छी बात पूछी आम तोर पे लोगों की आदत होती है कि खाने के बीच में तहर सारा पानी पी लेते हैं अब इससे ये होता है कि खाने को हजम करने में मुश्किल आती है खाने के फौरण बाद ना मगर कम से कम एक देड़ घंटे बाद रुपकर आप हर खाने के बाद पानी पी सकते हैं और और भी अच्छा तब होगा कि जरा आनंद लेकर धीरे धीरे पानी को पी है इसमें एक बहुती बारिक बात है यानी जल को हमें उसी तरह से दीरे दीरे घूट भर भर के पीना चाहिए जिस तरह हम अपना भोजन दीरे दीरे ग्रेहन करते हैं ड़क्र साब एक बात बताओ सांज के बकत में जब 4-5 बजे हमारे पेट में चुआ दोडन लगे हैं तो वह बकत में हम चनावना खा के अपना गुजारत कर लेते हैं अब आप ये बात बताओ के यूबा ठीक है का चनाचबाना हमारे स्वास्त के लिए बहुती अच्छा होता है रक्त का प्रभाव बढ़ता है जिससे के हमारे दांतों और मसूडों की अच्छी दशा बनी रहती है डक्टर जी आप तो यो बताओ कि हम सब खाने में कौन-कौन सी चीजों को ध्यान रखे हरी सबजियों के इलावा फलों में आम, अनार, मुसम्मी सभी बहुती उप्योगी है सेब में खास तौर पे विटमिन सी और क्याल्शम की मातरा अधिक है पीले फल जैसे पपीता है उसमें विटमिन ए की मातरा अधिक है गाजर में विटमिन ए बहुत है आवला चाहे हम किस भी रूप में लें उतने विटमिन सी, डी और क्याल्शम की मातरा अधिक है जो विटमिन ए है वो हमारी आँखों के लिए और जिगर के लिए बहुत ही फायदे मंद है डाक्टर साब क्या मेंगे फली फायदे मंद होते हैं? जी नहीं, ये तो वहम है, मौसमी फल कहीं जादा उपयोगी और लाबदायक होते हैं जैसे के अमरूद जो कि सेव से कहीं जादा सस्ता भी होता है और साथी साथ उससे कहीं बढ़कर उपयोगी भी होता है और फायदे मंद भी होता है और भी कई तरह के मौसमी फल जैसे जो सस्ते होते हैं जैसे बेर, बेल, जामुन, हर्बूज, तर्बूज ये सभी प्रकृती के द्वारा हमारे लिए एक वर्दान ही तो हैं हमें इनका भरपूर सेवन करना चाहिए अरे हां डक्टर साहिबा, मेरे मामा जी करेले को बहुत उपयोगी बताते हैं बेशक, मदु मैं के लिए तो करेला एक बहुत बड़ी काठ है, एक अंटिडोट है डक्टर साहिबा, अब ऐसा कुछ बताईए, जिससे बच्चे, बुढ़े, जवान सभी स्वस्त रहें देखे रादा जी, स्वास्त का जहां तक सवाल है, स्वास्त और अच्छी सेहत का सबसे अच्छा मंत्र यही है समय पर उठो, समय पर खाओ, समय पर सो भूक लगने पर, मौका बर मौका, कभी भी कुछ भी खा लेना, वो भी बगएर मुहाद्धोय, जहर का काम करता है बहुत ठीक डक्टर साहब दूसरी बात यह है कि अपनी सेहत और उम्र के अनुसार, बाहर निकल कर खुली हवा खानी चाहिए और वर्दिश करनी चाहिए अगर कड़ा परिश्रम किया हो, तो बैट कर थोड़ी देर विश्राम कर लेना, या फिर लेट कर विश्राम कर लेना, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है टाक्टर साहिबर, यू बात आपने बहुत अच्छी बताई, भई विश्राम भी बहुत जरूरी है और सबसे आखरी मंत्र है, धेर सारा विटमिन एच खाना बला यो कौन सा विटामीन हुआ? विटमिन एच यानि हसना, यानि हापिनस, धेर सारी हंसी कम काए और गम काए कि बन सुखी बनाएगा, होगा अन वैसा ही तन्मीन गोजन पॉष्टिक साएगा, अन होता बेश कीमती हो न कभी भूनी वह बहुत अच्छा, तो अब एक आखरी सूचना ओड, कि हम लोग कर सुबा मिलेंगे पार्क में और वहाद क्या सीखेंगे? सुर्य नमस्कार प्यारे ग्याओवासियों, माता और बहनों, ये सुर्य नमस्कार जो हैं, सुबा सुदा है, जब सुर्य भागवान के किरणे लाल रंकी, सफेद ना हुए, सुर्य भागवान के तरह मूँ करके और इस बयायान को करना चाहिए, सुर्य भागवान में बारह अस्थाएं हैं, चुकि सुर्य भागवान के अनेक नाम हैं, लेकिन इन बारहो अस्थाओं पर एक एक नाम लेकर के योगा भ्यासी एक पोस्चर करता है, एक आक आकरती बनाता है, और हर आकरती में एक आसन बनेगा, इसलिए योगियों ने इस एक बात बता गुरू जी तुम्हारा सूर्ज नमस्कार जो है वाके कर वेते जही मटका सो जहेंद ठीठा जाए जो पुछाई नहोंने बैठ जाए अभी हमने आपको सुर्ण नमस्कार करके दिखाया नहीं अभी सुर्ण नमस्कार के बारे में थोड़ा बताया है अब हम आपको दो पोस्टर दो इसकी जो अवस्थाएं हैं दिखाऊंगा हमको लगता है इनोंने पहलवानी ज्यादा की है जोड़ा पालवानी छोड़ दी जे बताओ गुरुची कि हम लोग तो इसक्रिया हैं तो क्या हम लोग हमेशा वला हर रोज यह कर सकते हैं बड़ा अच्छा इनोंने प्रस्न पूछा हमारे भारतवस के योगियों ने महिलाओं को भी बताया कि बयाम करेंगी आसन करेंगी जोगिणिया होई हैं गुरु जी आपने हमें शूरी नंशकार की जितने सुन्दल हमारी शलेट कि लिए उपाय बताया हैं अब हमें यह बताईए कि सरी नंशकार हमें कैसे करना चाहिए। मैं आज उसी नंशकार बारे में बताओंगा देल का नम्मेरों की जैसे शारों की जिल्मिल ये है नोड़ा कश्रमे तिल ये है नोड़ा कश्रमे तिल लड़ कर प्वालब पो कि यहीं सुर्ण नमस्कार है इंदरा खड़े हो जाएं सुर्य भगवान को प्रात्ना कर लेके लिए दुना हाथ जोड़ लिजिए आखें बंद करिए और एक मंत्र का उचान करिए ओम सुर्याय नमा आखें खोलिये सामें देखिए जब मैं बोलूगा एक तो स्वांस खीच के दुना हाथों को उठाते हिए फीचे जाएंगे दो आगे छुकिये फिर भुक्ण के पास यह जाई यह जाएं रोगाँ पर पिछलंगा एपायां सामने देखिए बहु वहीं सुनदार आट उठाएंगे चार पर चार और वहीं सुनदार 5 आजमीन पर आगे का पमपिछे पिछे का पमआए कर लिजिए शेंद़र यह जैं बिश्कुट और चाय होता जा रहा है जिससे बहुत सारी जो है बिमारियां अपने आप आने लगती हैं इसलिए गाउं का सबसे बढ़ियां सुबह का भोजन अभ्यास करने के बाद का भोजन मैं आपको बताता हूँ वही आप अपने स्भील दीजिए और अपने बच्चों को भी देने का प्रयास करिए आप थोड़ा सा चाना अंकृत कर लिजिए मूंग डाल करके उसमें और उसको जब अंकृत हो जाए तो थोड़ और इससे सस्ता भोजन कोई भी नहीं हो सकता हमारे योगियों ने कहा है युक्ता हार भिहार अस्या युक्ता चस्ट करमसू युक्ता स्वापन भोधास योगा ही बहुत दुखा हा जदी आपका हार परमित है मीता हार है अल्प भोजन ले रहे हैं तो यह आपके स्वस्थ के लिए स्वास्त के लिए बहुत ही बढ़ियां चीमाना गया है आप अपने को स्वास्त रखने के लिए चाहे जैसा भी भोजन करें हमारे योगियों ने कहा है आधा भाग भुणरें का अन्य से भरें पेट का आधा भाग अन्य से भरें तीसरा भाग पानी से और एक भाग हवा आने जाने के लिए अगर आप ऐसा अपनाते हैं इसी विधी के द्वारा भोजन करते हैं सात्विक भोजन करते हैं तो आप बिल्कुल ही स्वस्त रहेंगे जी हम यो पूछना चाहें कि हमार गाउ में जो धनी राम है ना उसकी बहु के छोड़ा होगा और वे होते ही मर गया और ऐसी दो तिन अउर्तन के साथ हुआ तो डॉक्तर निसा में यो पूछना चाहूँ कि ऐसा क्यों हूँ अरे जिसका बच्चा होबे और होते सर नियुक्त जब पूरा समय के पाहले पाइदा होते हैं, जब कमज़ोर पाइदा होते हैं, तुरंदी अस्पताल पहुंचा देना चाहिए इनको, जब ऐसा भी होता है, जब मा के पेट में जब बैच्छा है, टेटनस का टीका नहीं लिया हो, तो वो लेना आपको जरूरी है, तुर जब बैच्चे होने में देरी लगते हैं, तब बैच्चे कभी पेट में टटी करते हैं, बैच्चे को ऑक्सिजन की जरूरत पड़ती है, तो तुरंदी ऑक्सिजन नहीं देने से बैच्चे मर जाते हैं, और जब बैच्चे पेट में कभी पानी पी लेते हैं, तो सक्षन की जर जरूरी है इसी कारण से भी बच्चा का मोध हो सकता है अब जे देखो डॉक्टर ने जी कि हमार गाउमा कितनी ओरतें बच्चा जनते ही गुजर रात हैं अब आप जे बताओ कि ऐसा का किया जाए कि सारी जनानी सला मत रहे जब महिलाओं को यह पता चले कि उनके पेट में ब जरूरी है और जो कुन की जान्च ये पेशाव की जान्च बोले वो भी करना जरूरी है और टेटनिस का दो टीका है चार ये पांच मैने में एक एक माहिने के अंदर लेना है वो लेना भी सबसे जरूरी है और जो काना पीना का ध्यान रेकना भी जरूरी है इससे महिलाओं अच्छा बच्चा बच्चा दोनों सुखी रहने के लिए जैसे मैंने पहले बताया जब बच्चा पेट में है आवरितों को चाहिए कि हार मैंना किसी अस्पताल या मैंटरेनिती हो में जाकर हार मैंना चकप घरावे और मैंना को जब गर्भोती है तब कोई भीमारी पड़ जाते है तब डॉक्टरों के सलाह से ही कोई दवाई लेना चाहिए कोई अंडसंड दवा उनको नहीं लेना चाहिए जब बच्चा घूमते उनको हमेशा मौसूस करना चाहिए जब बच्चा नहीं घूमे तब भी उनको अस्पताल जाना जरूरी है जब बच्चा पेट में है माहिलाओं को संदुरित भोजन लेना बहुत जरूरी है जैसे प्रोटीन, वीटमिन्स सब लेना इनके लिए बहुत जरूरी है उसके लिए भी आप डॉक्टरों की सलाह लेना है यह कोई जरूरित नहीं की अस्पताल में लेकर आए लेकिन सलाह लेना हमेशा अच्चा रहता है और जब बैच्चा पैदा होते हैं, सही तरीके से अगर करे तो अच्छा है जैसे बैच्चों का नाड काटने के लिए जब ब्लेड का उपयोग करते हैं तो वो यूस किया हुआ होना नहीं है तो नाया नाया लेना जरूरी है ऐसे से ध्यान देखना है और टेटनेस का टीका घाओ में भी लगता है तो आप घाओ में भी जाकर टेटनेस का टीका लगा सकते हैं टेटने जी एक बात और बताती जिए बच्चा तंदुरुस्त रहे इसके लिए बाप को क्या करना पड़ेगा बच्चे तंदरिस्ती रहने के लिए बाप को जब भी बच्चा पेट में है तबी अपनी अविरत को अस्पताल में लाकर उनकी चक्कप करावे सही डंग से दवाईयां दिलाए जब उनको दर्द शुरू होते हैं समय पर अस्पताल पहुंचाए और जनम के बाद भी मा और बच्चे को सही डंग से भौजन और दवाईयां जो घुराक देना है वो दिलाना बाप का कर्तवी है जिम्मेदारी है गलगो टूरी गाली गासी बच्चे बड़े की जानक प्यासी बच्चों बड़ों की जानक प्यासी ओ इस बीमारी से हम को बचाना समे से इनको पीके लगाना अपने बच्चों को बचाना समे से इनको पीके लगाना साप सूतिरा पानी पीना दगा हुआ ही भोजन खाना ओ बच्चर मक्ची से इसको बचाना समे से इनको पीके लगाना अपने बच्चों को बच्चों को भीके लगाना कदम से कदम मिला के चले को तो दूर ने करते एक एक कर एक दीक से ये रोजी पाक जरते फीर दगन में होती जरते तारों की जिमी ये है नौसा शर्मती ये है नौसा शर्मती